गुरुजी, देखा जाए तो आज मनुष्य के पास सब कुछ है, घर है, गाड़ी है, अच्छा सब कुछ, परिवार में सब कुछ सुख है, लेकिन फिर भी वो खुश नहीं है, मन कहीं ना कहीं अशांत है। आपसे जानना चाहूंगी कोई ऐसा मंत्र जिससे घर में खुशहाली आए, मन शांत हो जाए। जी।
यदि जीवन में कल्याण चाहते हैं तो पूजन के बाद हर रोज अपने घर में सरसों का तेल का दीपक जला करके ओम शम शनिश्चराय नमः, यह अष्टाक्षर मंत्र है अद्भुत, शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करिए, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। यदि आप चाहते हैं कि आपकी मन की शांति रहे तो नमः कृष्णाय नीलाय शीतकंठाय नमः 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 कालाग्नि रूपाय कृतंचाय चे नमः नमः, इस मंत्र का हर रोज 108 बार जाप करिए, आपकी मन में शांति रहेगी। पूजन के बाद आप चाहते हैं कि आपका जीवन सदा बाहर रहे, सर्व सुख आपके जीवन में रहे, तो ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करिए, आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमो नारायण, नमो नारायण। 18 अप्रैल सन 2015 shani amavasiya महोत्सव, श्री shanidham शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, जीवन की संपूर्ण परेशानी का निवारण होगा। नमो नारायण।
गुरुजी, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि तथाकथित लोगों ने शनि के प्रति कितनी भ्रांतियां फैला रखी हैं, उन्हीं में से जब हमारी कुंडली देखी जाती है, कुंडली का आकलन किया जाता है, उसमें बता दिया जाता है कि आपकी कुंडली में शनि की ढैया है, शनि की साढ़े साती, शनि की महादशा है और ना जाने कौन कौन से शनि के प्रति इतनी सारी समस्या हमें बताती जाती है। लोग डर जाते हैं, भयभीत हो जाते हैं, समस्या तभी से शुरू हो जाती है, आधे बीमार तो तभी हो जाते हैं। लेकिन अगर फिर भी ऐसा है, जैसे कि आप कहते हैं डरने की जरूरत नहीं है, shanidev कर्म के अनुसार ही फल प्रदान करते हैं, लेकिन अगर किसी की कुंडली में शनि की ढैया है तो क्या कुछ उपाय हो सकते हैं?
जी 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 बिल्कुल।
मार्गदर्शन करें।
यदि किसी ने भी आपको भयभीत किया है कि भाई आपको शनि की ढैया है और आपको परेशानी है, आपको शनि की ढैया है, अरे आप पर देवादेव shanidev की कृपा है, आप खाली जो मंत्र मैं बता रहा हूं इस मंत्र का हर रोज घर में सरसों का तेल का दीपक जलाकर हर रोज 3 माला सुबह और शाम कर लीजिएगा, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। और मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्राम श शने नमः, ओम प्राम प्रीम प्राम श शने नमः। इस मंत्र का जाप सुबह शाम 3 माला करने से ढैया में देवादेव shanidev की अपार कृपा बरसती है। नमो नारायण, नमो नारायण। 18 अप्रैल सन 2015 shani amavasiya महोत्सव, श्री shanidham शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, जीवन की संपूर्ण परेशानी का निवारण होगा। नमो नारायण।
गुरुजी, हम सभी चाहते हैं कि shanidev की कृपा हम सभी पर हो। जो भक्तजन shanidev की कृपा को पाना चाहते हैं, देवाधिदेव shanidev को मनाना चाहते हैं, वो कौन से मूल मंत्रों का जाप करें? आप मार्गदर्शन करें। जी।
आप चाहते हैं कि देवादेव shanidev की कृपा आपको मिले तो कृपा प्राप्ति का मूल मंत्र है ओम नमो भगवते शनैश्चराय सूर्य पुत्राय नमो। इस मंत्र का नियमित जाप करने से देवादेव shanidev की अपार कृपा बसती है। नमो नारायण। 18 अप्रैल सन 2015 shani amavasiya महोत्सव श्री shanidham शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, जीवन की संपूर्ण परेशानी का निवारण। नमो नारायण।
गुरुजी, ये तो आपने बताया कि शनि की कृपा को प्राप्त करने के लिए कौन सा वो मूल मंत्र है जिसका हमें जाप करना चाहिए, लेकिन अगर किसी पर शनि की महादशा चल रही हो तो कितने माला मंत्र का जाप करें? कृपया मार्गदर्शन करें। जी।
जिन लोगों को देवादेव shanidev की महादशा है वे लोग हर रोज नित्य कर्म स्नान उपरांत ओम प्राम प्रीम प्राम शनैश्चराय नमः इस मंत्र की 5 माला सुबह और शाम जाप करें। हर रोज देवादेव shanidev की मूर्ति का स्पर्श करें और लगातार 40 दिन भगवान shanidev के श्री चरणों में तेल अर्पित करें या 40 शनिवार तेल अर्पित करते तो जीवन में अद्भुत लाभ मिलेगा और जीवन की परेशानियों का निवारण हो जाएगा। नमो नारायण। नमो नारायण। 18 अप्रैल सन 2015 shani amavasiya महोत्सव श्री shanidham शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, जीवन की संपूर्ण परेशानी का निवारण होगा। नमो नारायण।
गुरुजी, बहुत से लोगों की कॉल्स आती हैं, लाखों की तादाद में मेल आते हैं, जानना चाहते हैं कि बहुत ही मेहनत, बहुत ही प्रयत्न, बहुत, बहुत ही परिश्रम के बावजूद भी कारोबार में सफलता भी नहीं मिल रही है, कारोबार ठप पड़े हुए हैं, रात दिन मेहनत कर रहे हैं लेकिन फिर भी कोई परिणाम जो है सामने नहीं नजर आ रहा है, बिल्कुल कारोबार ठप पड़े हैं। और साथ ही साथ अगर शनि की साढ़े साती हो तो क्या कुछ उपाय कर सकते हैं, कृपया बताएं।
कारोबार में सफलता, कैरियर में सफलता, नौकरी में सफलता और जीवन का संपूर्ण सुख और साढ़े साती है तो नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तम संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। साढ़े साती में कैरियर कारोबार में सफलता पाने के लिए नीलांजनम समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तम संभूतम तम नमामि शनैश्चरम या सूर्य पुत्रो दृग दही विशालाक्षा शिवपुरिया मंदाचारु प्रश्नार्थम पीड़ाहर्तम मैं शनि। इस मंत्र का जाप करते हैं जो जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। ये अद्भुत मंत्र है जो मैंने आपको बताया है। नमो नारायण। नमो नारायण। 18 अप्रैल सन 2015 shani amavasiya महोत्सव श्री shanidham शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करें शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, जीवन की संपूर्ण परेशानियों का निवारण होगा। नमो नारायण।
गुरुजी, ये तो आपने बताया कि क्या कुछ वो मूल मंत्र हो सकते हैं और क्या कुछ वो उपाय हो सकते हैं जिनको करके हम शनि की कृपा को प्राप्त कर सकते हैं। अब जानना चाहूंगी कि 18 अप्रैल 2015 को शनि अमावस्या का महापर्व है। द्वादश राशि के जातक किस प्रकार से करें देवादिदेव shanidev की पूजा अर्चना उपासना साधना, क्या हो पूजा का विधि विधान? तो शुरुआत करते हैं मेष और वृषभ राशि के साथ। जी
बिल्कुल, shani amavasiya के इस पावन पर्व पर द्वादश राशियों के लोग किस तरह घर में पूजा करें कि समस्याओं का समाधान हो जाए, जरूर बताऊंगा कि आपके घर में सुख और समृद्धि आ जाए। बारह के बारह राशियों के लिए जरूर बताऊंगा। सर सर्वप्रथम मैं मेष और वृषभ राशि की चर्चा करूंगा। मेष राशि वालों, shani amavasiya का पावन पर्व है। shani amavasiya के पावन पर्व नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। तत्पश्चात देवादिदेव shanidev की मूर्ति का स्पर्श जरूर करें। मूर्ति के स्पर्श के बाद देवादेव shanidev का तेलाभिषेक करें। पूर्ण श्रद्धापूर्वक पंचोपचार पूजन करें, जो मैंने बताया, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। पूजन के उपरांत देवादिदेव shanidev के श्री चरणों में सरसों का तेल का दीपक जलाएं और ओम शम शांताय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए shanidev के श्री चरणों में 108 गुलाब के पुष्प अर्पित करते श्रद्धापूर्वक शुद्ध आसन पर बैठकर सात पाठ दशरथ कर शनि स्त्रोत कर लीजिएगा। जीवन खुशियों से भर रहेगा और जीवन की संपूर्ण पीड़ाओं से मुक्ति मिलेगी। पूजा के उपरांत मेष राशि वालों पीले कपड़े में सवा किलो साबुत हल्दी बांधकर किसी मंदिर या पूजा स्थान में दान दे दीजिए। कैरियर और कारोबार संबंधी संपूर्ण परेशानियों का निवारण होगा। और घर आकर श्रद्धानुसार निर्धन और गरीब व्यक्ति को अपने हाथ से भोजन कराते हैं तो मेरा विश्वास करना आपका दारिद्र्य दूर हो जाएगा। और shani amavasiya का पावन पर्व है। आप चाहते कि मां लक्ष्मी आप पर मेहरबान हो, आपके भंडार भरे, आपकी कैरियर कारोबार परिवार की संपूर्ण समस्याओं का निवारण हो, तो प्रातःकाल shani amavasiya के प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में सर्वप्रथम कहीं भी कहीं पर भी आप shanidev के मंदिर जाएं, सर्वप्रथम आप देवादेव shanidev की मूर्ति का स्पर्श करें। घर आए, घर में सरसों का तेल का दीपक जा रहा है और लगातार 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 ओम हम पवनंदनाय स्वाहा और एक पाठ शनि चालीसा करें। एक पाठ शनि चालीसा करें से जीवन की संपूर्ण कठिनाई से आपको छुटकारा मिल जाएगा। और धन चाहते हो तो shani amavasiya के दिन ये पूजा प्रारंभ करें और लगातार लगातार 186 दिन करें। हर रोज नित्य कर्म स्नान उपरांत बरगद की पेड़ की जड़ में गाय का कच्चा दूध चढ़ाए और उसी मिट्टी से तिलक करिए, धन मिलेगा और परेशानियों का निवारण हो जाएगा। नमो नारायण। ये मेष राशि वालों के लिए था कि वो shani amavasiya पर क्या करे कि देवादेव shanidev प्रसन्न हो जाए, धन की बरसात हो, कैरियर कारोबार परिवार स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का निवारण हो। ये उपाय मेष राशि वालों के लिए था। और मैं बात करता हूं वृषभ राशि की।
वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों shani amavasiya के पावन पर्व पर नित्य कर्म से निवृत्त हो स्नान उपरांत सर्वप्रथम भगवान सूर्य को जल दे। भगवान शिव के शिवलिंग पर श्रद्धापूर्वक जल, गंगा जल और पंचामृत से अभिषेक करें। ओम शम अघोक्षाय नमः या ओम शम शनिश्चराय नमः या ओम नील छत्राय नमः या ओम नील वर्णाय नमः या नील लोहिताय नमः। कोई भी मंत्र आपको याद हो, इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव के शिवलिंग पर जल, गंगा जल, पंचामृत से अभिषेक करिए। अभिषेक से उपरांत भगवान शिव के शिवलिंग को शुद्ध जल से स्नान करवाइए और स्नान के उपरांत ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए बेलपत्र अर्पित कर दे। तत्पश्चात देवादेव shanidev के श्री चरणों को स्पर्श करे, उनका तेल अभिषेक करे और उनके श्री चरणों में सरसों का तेल का दीपक जलाए। और मंत्र मैं बता रहा हूं, ओम शम घन रूपाय नमः, ओम शम घन रूपाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करते हुए भगवान shanidev के श्री चरणों में मोगरे के पुष्प अर्पित करें। सुगंधित मोगरे के पुष्प अर्पित करते श्रद्धापूर्वक पुनः शुद्ध आसन पर बैठ जाए। 11 पाठ शनि मृत्युंजय स्त्रोत के करे। शनि मृत्युंजय स्त्रोत w w w dot shanidham dot in पे आपको मिल जाएगा। पूजा कर दी, पूजा के बाद गरीब कन्याओं को खीर का भोजन कराए। भोजन में खीर अवश्य होनी चाहिए और खीर का भोजन कराने से और इस पूजा को करने से वृषभ राशि वालों आपका दारिद्र्य दूर हो जाएगा, आपकी जीवन की संपूर्ण पीड़ाओं से आपको मुक्ति मिलेगी, आपके कारोबार में वृद्धि होगी, आपके कैरियर में सफलता मिलेगी, आपको शिक्षा में सफलता मिलेगी, आपके लेन देन के मसले हल होंगे, मार्केट में आपकी साख जमेगी और आपके संपूर्ण परेशानियों का आपका निवारण हो जाएगी। अद्भुत है। और shani amavasiya का पावन पर्व है, विशेष उपाय बता रहा हूं। और ये उपाय shani amavasiya को प्रारंभ करें और लगातार 40 दिन लगातार करें। ब्रह्म मुहूर्त में उपाय करना है। प्रातःकाल नित्य कर्म निवृत्त स्नान उपरांत अपने पूजा स्थान में घी और तेल का दीपक जलाई और भगवान शिव की उपासना करते हुए महामृत्युंजय मंत्र की 5 माला जाप करें। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धिनम उर्वा रुक्मी बंधनात् मृत्युमुक्षिमामृतात्। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धिनम उर्वा रुक्मी बंधनात् महामृत, जो मृत्युंजय उस मंत्र का जाप, त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धिनम उर्वा रुक्मी बंधनात् मृत्युमुक्षिमाम, इस मंत्र का जाप करते भगवान शिव के शिवलिंग पर सरसों के तेल से अभिषेक करिए। shanidev की मूर्ति का स्पर्श करिए, भगवान shanidev की आरती करिए, आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा। ये अद्भुत है, आप करके देखिएगा, आपका जीवन में आनंद ही आनंद बरसेगा। और shani amavasiya के पावन पर्व पर एक उपाय और बताने जा रहा हूं। श्रद्धा भाव से कहीं घोड़े की नाल पड़ी भी मिल गई है, मेरा ध्यान, मेरी बात को ध्यान से सुनेगा मेरे मित्रों। घोड़े की नाल का अपना प्रभाव है, लेकिन खरीद कर घोड़े की नाल घर लेके आएंगे तो अपना दुर्भाग्य घर लेके आओगे, अपना दुर्भाग्य।
घोड़े की नाल खरीद कर कभी घर में मत लाना, विनाश की ओर लेके जाता है, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि इस चक्कर में निरीह प्राणियों पर अत्याचार हो रहा है। न जाने सैकड़ों बार उसके पैर में कील ठोकी जाती है और उसकी पाप के भागी आप रहेंगे। इसलिए कभी भी घोड़े की लाल खरीदना मत, कहीं मिल जाती है स्वाभाविक रूप से बिना पैसे दिए तो घर लाइए और उस, उस, उस नाल की अपने घर में यू आकार में लगा दीजिए, बेड़ा पार। नाव की पैंदी की कील का छल्ला बनाकर मध्यमा अंगुली के आप shani amavasiya के पावन पर्व धारण करते हैं तो आपका बेड़ा पार है। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। 18 अप्रैल सन 2015 shani amavasiya महोत्सव, श्री shanidham शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, जीवन की संपूर्ण परेशानी का निवारण होगा। नमो नारायण।